हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नया विषय, स्वअर्जित संपत्ति योग, या खुद के प्रयास से जीवन में सफलता अर्जित करना, अच्छा मान सम्मान मिलना, अच्छा पद नौकरी मिलना, प्रतिष्ठा प्रतिष्ठित व्यक्ति होना और जीवन में जो कुछ भी तरक्की करना स्वयं के प्रयासों से स्वअर्जित संपत्ति योग कैसे बनता है। हर व्यक्ति चाहता है कि जीवन में जो कुछ भी तरक्की करे स्वयं के प्रयासों से ही करे। ऐसे लोग स्वाभिमानी भी होते हैं और स्वयं के प्रयासों से सफल भी होते हैं। यहाँ पर हम देखें ऐसी स्थिति को तो माता-पिता का सहयोग कम और स्वयं का परिश्रम ज़्यादा होता है। बहुत सी बार हम ऐसे बच्चे भी देखते हैं जो साधारण परिवार में जन्म लेते हैं और बहुत ऊंचे पद पर जाते हैं। उसका कारण यही होता है कि उनकी कुंडली में आज जो बता रहा हूँ ऐसा योग होता है। और आज जो योग बता रहा हूँ ऐसा योग चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, किसी की भी कुंडली में बन रहा है तो जीवन में अच्छा पद मान सम्मान मिलेगा स्वयं के प्रयासों से। तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप इस योग को समझ पाएंगे। दो भावों से इस योग को देखते हैं। सबसे पहली स्थिति है लग्न, दूसरी स्थिति है दशम भाव। दो भाव ऐसे हैं जो इस योग को बनाते हैं। दशम जो भाव जो है, दशम भाव, इससे हम कर्म की स्थिति देखते हैं। दशम भाव का स्वामी यदि मजबूत स्थिति में है तो व्यक्ति कर्म करेगा, मेहनत करेगा, प्रयास करेगा, पीछे नहीं हटेगा, गिरेगा फिर उठेगा, लेकिन प्रयास निरंतर करता रहेगा यदि दशम भाव मजबूत है। दशम भाव का स्वामी कहीं कमजोर है तो परिश्रम थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ता है, फिर भी सफल होता है व्यक्ति। लेकिन कुछ स्थितियां ऐसी होती है कि व्यक्ति कर्म ही ना करे तो फिर सफलता नहीं मिल पाती है। एक स्थिति होती है कि भाग्य से मिले, पिताजी से संपत्ति मिले, वाहन मिले, मकान मिले, वह योग अलग है। लेकिन स्वयं के प्रयासों से सफल हो तो उसमें व्यक्ति को विशेष आनंद आता है। उसका नाम भी होता है स्वयं के प्रयासों से ही अपनी कीर्ति बढ़ाना।
बचपन में उसका कोई नाम नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे बड़ा होता है कुछ ऐसे काम करता है कि उसका नाम कीर्ति बढ़ती है। तो शुभ कीर्ति बढ़े उसकी बात हो रही है, बुरे कर्म नहीं। बहुत से लोग बुरे काम भी करते हैं, उससे भी उनका नाम अखबार में छपता है। वैसे कार्यों की बात नहीं हो रही। अच्छे काम करना, समाज सेवा करना और समाज में एक प्रतिष्ठित व्यक्ति बनना, सम्मानित व्यक्ति बनना और अच्छी नौकरी मिलना या अच्छा व्यापार होना और सारी सुख की जो सुख के जो जितने भी साधन हैं वे स्वयं के प्रयासों से इकट्ठे करना। तो दशम भाव जो है वह कर्म का भाव है। दशम भाव पहली स्थिति देखनी है कुंडली में दशम भाव को, दूसरी स्थिति देखनी है लग्न को। किसी भी व्यक्ति की शारीरिक स्थिति तभी सही रहती है जब उसका लग्न है अच्छा हो, लग्न का स्वामी भी अच्छी स्थिति में हो और लग्न में भी पाप ग्रह ना हो, तब जाकर वह शरीर से बलवान होगा। और शरीर से बलवान है तभी तो उसकी कीर्ति बढ़ेगी, तभी तो वह प्रयास करेगा, मेहनत करेगा। नहीं तो यदि शरीर ही बीमार है तो फिर कर्म नहीं कर पाएगा। तो आज के समय में हम देख रहे हैं कि बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, अच्छे सफल भी होते हैं, उनकी कुंडली में ऐसे योग आप देख सकते हैं, मिल जाएंगे, बहुत सी कुंडलियों में ऐसे योग मिल जाएंगे। तो दो भाव देखने होंगे, लग्न और दशम भाव। लग्न का स्वामी कौन सा ग्रह है, दशम का स्वामी कौन सा ग्रह है। अब वहां पर देखें दशम भाव में या लग्न में, आप यहाँ पर कुंडली से समझ सकते हैं कि लग्न में और दशम भाव में क्या-क्या राशियां लिखी हुई है। लग्न का स्वामी कौन सा ग्रह है, दशम का स्वामी कौन सा ग्रह है। और स्वामियों के बारे में हमेशा ही बताता हूं, जैसे मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है, अर्थात एक और आठ नंबर इनका स्वामी मंगल है। दो और सात नंबर की राशि वृषभ तुला राशि, इनका स्वामी शुक्र है। तीन और छः मिथुन और कन्या का स्वामी बुध है। चार नंबर कर्क राशि स्वामी चंद्रमा। पाँच नंबर सिंह राशि सूर्य स्वामी। नौ नंबर और बारह नंबर, नौ धनु, बारह मीन, दोनों का स्वामी गुरु है। दस मकर, ग्यारह कुंभ, दोनों का स्वामी शनि होता है। एक स्थिति और है कुंडली में, जैसे मीन लग्न की कुंडली है तो मीन लग्न की कुंडली में गुरु दशम का भी स्वामी होता है और लग्न का भी स्वामी होता है, इस बात को भी समझें। कन्या लग्न की कुंडली में बुध ग्रह लग्न का स्वामी भी होता है और दशम का स्वामी भी होता है। तो इन दो कुंडलियों में स्वामी एक ग्रह ही होगा, इस बात को भी आप समझ लें। तो इन दो ग्रहों की युति देखनी होगी, विशेषकर इन दो ग्रहों की युति यदि दशम भाव में हो, लग्न का स्वामी भी दसवें भाव में बैठ जाए और दशम का स्वामी दशम में ही हो, यह स्थिति काफी अच्छी होती है।
लग्न का स्वामी लग्न में ही हो और दशम का स्वामी लग्न में बैठ जाए, यह स्थिति भी काफ़ी अच्छी होती है। कहीं कहीं खराब होती है, उस बात को भी समझना पड़ेगा। बहुत सी बार खराब स्थिति भी होती है, फिर उसके रिजल्ट कहीं उस व्यक्ति का स्वभाव भी थोड़ा सा वहाँ थोड़ा खराब हो सकता है। पद भी मिलता है, अच्छी नौकरी भी करता है, लेकिन स्वभाव उसका थोड़ा सा खराब होता है। लेकिन फिर भी व्यक्ति को पद मान सम्मान तो मिलता है। जैसे मेष लग्न की कुंडली है, दशम का स्वामी शनि है, यदि लग्न में बैठ जाए तो नीच का होता है। लेकिन मंगल भी यदि लग्न में बैठा हुआ है तो उसका शनि का जो नीच प्रभाव है कम हो जाता है। उसे भी देखें, यदि मंगल दशम भाव में बैठ जाए तब भी शनि का नीच प्रभाव कम हो जाता है, मंगल अच्छी स्थिति में होता है। ज्योतिष का सूत्र भी है कि आप किसी ग्रह को नीच का देखते हैं, किसी राशि पर नीच का देखते हैं, तो जिस राशि पर वह ग्रह, जिस राशि पर वह ग्रह बैठा हुआ नीच स्थिति में, उस राशि का स्वामी भी यदि नीच स्थिति में हो तब स्थिति ज़्यादा खराब हो जाती है। लेकिन यदि जैसे मान लीजिए चंद्रमा वृश्चिक राशि पर नीच का होता है आठ नंबर पर, तो आठ नंबर वृश्चिक राशि है, और यदि ऐसी स्थिति में मंगल कुंडली में कहीं उच्च का है या स्वराशि का है तो चंद्रमा का नीच प्रभाव कम होता है और मंगल की शुभ स्थिति से बहुत से शुभ फल भी मिलने शुरू होते हैं। तो ये बात भी समझनी होती है। तो लग्न और दशम का स्वामी, आज जो बात हो रही है वह लग्न और दशम के स्वामी पर दृष्टि डालें, और लग्न और दशम के स्वामी दोनों एक साथ बैठे हों, यदि लग्न में हो, यदि दशम में हो, यदि ग्यारहवें भाव में हो, यदि नवम भाव में हो, यदि दूसरे भाव में हो, तीसरे भाव में हो, पंचम भाव में हो, चौथे भाव में हो, छठे आठवें बारहवें भाव को छोड़ दें, केंद्र त्रिकोण और छठे आठवें बारहवें भाव में ना हो, नहीं होना चाहिए। बाकी केंद्र और त्रिकोण में अगर इन दोनों की युति है, लग्न पंचम नवम में युति है, या लग्न चौथे भाव में, सप्तम भाव में, दशम भाव में युति है, तो यह युति बहुत अच्छी होती है। ग्यारहवें भाव में युति है तब भी लाभ देने वाली होती है, यह स्थिति बहुत अच्छी होती है। लग्न का स्वामी और दशम का स्वामी दोनों लाभ स्थान में बैठ जाए, यह स्थिति बहुत शुभ होती है। द्वितीय भाव में बैठ जाए तब भी धन की कमी नहीं रहती है। तीसरे भाव में बैठ जाए तब भी पराक्रम की वृद्धि होती है। लेकिन विशेषकर लग्न और दशम के स्वामी यदि लग्न में ही बैठे हों या दशम में बैठे हों, यह काफ़ी अच्छा योग होता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति स्वअर्जित सारी स्थितियाँ स्वअर्जित होती है। मकान भी खुद के प्रयासों से बनाता है, भूमि भी खरीदता है, वाहन भी है और पद भी प्राप्त करता ही है। व्यापार करेगा तब भी उसे लाभ मिलता है। खुद के प्रयासों से हर क्षेत्र में सफलता अर्जित करता है। फिर बात वही आई कि दशा भी देखनी बहुत ज़रूरी है। कुंडली में ऐसी स्थितियाँ होने के बाद भी व्यक्ति को फल, शुभ फल नहीं मिल पाते हैं। उसका कारण है दशाएँ अच्छी नहीं है तब ऐसा होता है। तो लग्न पंचम नवम को देखें, वहाँ पर कौन सी राशि है, सीधा सा सूत्र है। लग्न पंचम नवम को देखें, वहाँ पर जो राशि लिखी हुई है उसका जो स्वामी है उनकी दशा अगर चल रही है विंशोत्तरी दशा, तब तो आप पूछो मत, व्यक्ति तरक्की करेगा, सफल सिद्ध होगा। और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो शेयर अवश्य करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।